बीजेपी ने मध्य प्रदेश में अपनी पहली लिस्ट में उनतालीस उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया था और अब संभावना है कि बीजेपी की दूसरी लिस्ट 13 सितंबर को आ सकती है, यानी एक दिन बाद। 11 सितंबर को दिल्ली में जेपी नड्डा के घर गृहमंत्री अमित शाह की मौजूदगी में मध्य प्रदेश के नेताओं की बड़ी बैठक हुई। इसमें मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सहित केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और बीजेपी मध्य प्रदेश के अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा भी शामिल थे। बताया जा रहा है कि बैठक में दूसरी सूची को लेकर मंथन हुआ और दूसरी सूची में बीजेपी चौसठ उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर सकती है। इनमें से 46 सीटें ऐसी हैं जहां बीजेपी कैंडिडेट्स पिछले चुनाव में दस हजार से ज्यादा वोटों से हार गए थे। वैसे तो बीजेपी बीते चुनाव में 121 सीटें हारी थी, उसके बाद हुए उपचुनाव में उसने 18 सीटें वापस जीत ली। इसलिए अब बीजेपी का फोकस 103 हारी हुई सीटों पर है और इसलिए कहा जा रहा है कि इन सीटों पर चुनाव से काफी पहले उम्मीदवारों के नाम घोषित कर बीजेपी जीत की रणनीति बनाने में जुटी हुई है।